पूर्पक्ष का दूसरे तरीके के शंकाति उसकी विजवाब में उनी तीन सुत्रों को पुना लगाएंगे सुत्रों के अर्थ कोई अंतर नहीं करेंगे लें पूर्पक्ष में अंतर पूरपशा, पहले यह था कि प्रियसंसुचनात् यह जिवात्माईइ उपक्रम में है अब पूरपश तुडप बदलता है है जिवात्माही अपक्रम में लेधे प्रियसंसुचनात patent यह तुको नहीं लेता है औरुयातरप्थति आतवर्पत्रप्रति आतम पहले से जाओ, ते सुत्रियन वाई, यह दपी उक्तम प्रकृत अश्या, एवा, महतो भूत अश्या, दरश्ट विय स्या, भूते पियसमुत्धानम विज्यानात भावी न दरशें, जो दरश्ट विय भूता है कौन वास्तों में, महतो भूत जो पदार्थ है, ब्रह्म, ले विधां नहीं किया, दरश्ट विय महत भूत कारण ब्रह्म, लेकिन, दरश्ट विय ध्यपी हुआ है, लेकिन वियाख्या किसके की गई, ब्रह्म का नहीं, उसको क्या क्या द्रश्ट वूता उस ब्रह्म को भूतों से समुधान की कथन के माध्यम से विज्ञानात्म भाव पर पहुंचा दिये उसको पहुंचा करके उसको विद्धानात्म ने एवव इदं दृष्टवित्तं दृष्य थी। उस विद्धानात्म के रुपेन ही उस ब्रह्म को दृष्ट्य रुपेन कजन करो यद्यवी ब्रह्म था द्रश्टव्य लेकिन वहाँ सधी के द्वारा द्रश्टवी नहीं है यह असंबवी निर्गुण निराकार का दर्शन के इसे करोगे इसलिए उन्होंने क्या किया भूतों से उठा करके भूते प्यसमुत्थान मुक्त्वा विज्ञानात्म भाविन धर्शें विज्ञानात्म ले वहा इधम द्रश्ट विझ्ञानात्मा ही द्रश्ट भी है इसे करते हैंró यह गढ़वड़ि होगैं ब्रह्माभिन हम जिवात्मा हो लेन हम interests मmar नहीं चाहते हैं उपादी की जो विशिष्ट स्वरुप का हम दर्शन करना नहीं चाहते हैं लेन पूरपक्ष कहता है उस उपादी विशिष्ट ही द्रश्ट भी है शुद्रश्ट भी नहीं उसके लिए अब इन तीनों सुत्रों को कटाएं उसे खंडन के लिए तत्रापी देखां फरक समझ रहें ना पहले में और अब उसने का आत्रस्तुका मैं सरौंपरिम्भवदी प्रियत्वात यही प्रमुख है मुख्य है प्रिय होने से यही मुख्य है जिवात्मा ही यतिवे उद्रश् वास्तों में मुख्य प्रावतो आत्मा ब्रह्म ही है लेकिन वह द्रश्टेवी होने के बावजुद भी उसके स्वरूप ऐसा है कि वह द्रश्टेवी नहीं पा रहा है आते हैं उसको बूतों से मुद्धान करें का इसे वस्ता में लेकि उस जिवात्मा को और उस जिवात सब्सक्राइब कोई खड़ा करता है तब भी इनी तीन सुत्रों के द्रौस का जवाब सिद्ध कर देनी चाहिए कैसे करोगे प्रतिग्या से देर लिंगम आश्मरत्या सुत्रतार्थ पढ़ चुके बस वही जवाब में कोई फरक नहीं है इदम अतर प्रतिग्यात्म पस प्रतिग्या वाग्की में आंतर दिखाएंगे थोड़ा आत्मनी वीते सरम इदम भवती इदम सर वमेदैं मात्मा ये प्रतिग्या है उपपाजितन्च सर्वस्च नामरूपकर प्रपंच अस्य एक प्रसवत्वात जो नामरूपात्व करमात्व सम्पूल प्रपंच है एक कारण से उत्पन हुआ है यहाँ बात पहले प्रतिपाजन कर चुक एक प्रले वत्ता अच्छा और एक प्रले वत्ता भी सिद्गर दिया यह जिल्ग जी जो है प्रतिया करने के बाद ये सारी बात बीच में कह दिये नाम रूप करमात पक जो जगत है वो एक कारण से चन्नी है और उसी एक कारण उसका प्रले भी होता है अतेव उसे एक कारण उसके सिधी भी मानने पड़ाई दुन्द व्याधी दृष्टान तैस्च कारी कारण योर अवेति रेक प्रतिपादनाद किने दुन्द व्याधी दृष्टान तों के द्वारा कारी और कारण का अवेति रेक वितपादन किया है अतेव जीव ही जो कारी है वह ब्रह्मुर्पी कारण से अभिन है करते हैं याश्मरुत्ति का दानते वही थोड़ी कमी यही पर है वो परमात्म का कारी जिवात्म मान लेते हैं वह गडबड़ विकारात्म को जाएगा इरजीवात्मानित्य हो जाएगा वह इष्ट नहीं है तस्चा येवा प्रतिज्या यहां से गिम अते पूरोक्त उस प्रतिज्या के सिद्धी के लिए सूचेती एतत लिंगम यन महतो भूतो से द्रश्ट वेसे भूते बेसमत्तानम लेकिन उसी प्रतिज्ञा का सिध्धी करने के लिए एततलिंगम सुचेती यहाँ प्रमान को एक तरस सुचित किया गया संकेदित किया गया है क्या जो कि महतो भूतों से द्रश्टविश्या भूतेब्य समत्तानम विज्ञानात भावेन कतितम अंतर थोड़ा करने देखो ठी समत्तान करके विज्ञानात भाव को प्राप्त हुआ है यह बात कहा गया इतनी आश्वरत्य आचारी मुन्य थे ऐसा आश्वरत्य आचारी मानते हैं लेकिन कार्यकान वह होता हुआ भी अभेदेही सती एक विज्ञान ने सरविज्ञान प्रतिज्ञातम अभेद होने पर ह इक विज्ञान के तर असर्विज्ञान की प्तक्यास सित्धू पाएगा अत्व ये कार्य कारणभाव का मानने के बहुजूद भी ए दोनों अभिन्य है तो अभ胆दी तोलिक अभेद वादी लेकिन फेला भएद वाद खालने दृश्टिया वेद और कानगा दृश्टिया आं वेदरु श्यू मांता है कि बेधा वेद वाद होने के आ tea एमानीफ सो पूर्पक्रेण से तुझ्जातो है पूर्पक्रेण ने तो गेवर जिवात महां ही धुिक वी गुर्भी दृश्टे विंगता है और ये penis नह और जीव का कारण द्रश्ट कारण के साथ इसका अभेद में से आधिन में ऊस्ते में उत्करश्टा amd आते औड़ू लोमी उत्क्रमिश्य तो एवं भावाद इदि आउड लोमी ही उद करमिश्यता विज्ञान आत्मनों ज्ञान ज्ञाना जी सामर्त संप्रसंद स्या परेणा आत्मना अल्क्य संभवाद इदम अभेदा विदानमी दी आउड लोमिर आचारियों मन्नेते इनकी समझे ये अवस्ताओं में मानते ही है मुघ्ति के शरीर से मुघ्ति हों पूरा वस्ता में भेद असुत्तर वस्तामैं अभेद मुक्रे वेदगाण उनके अभेद नुमुक्रे और स्में घौन है आभेद मुक्रे एक बाराद में पहूंच गयает एक बार आभेद feet उस कारण से, र्रोजिवा जाएगा संसारर में नफड़ा वा जाएगा इसकी मुक्ती भी सम्य स्थुर्ता को प्राप्य उइंसे स्तिशित को प्राप्ति के कार्य कार्य सहे भावन से के भखार प्षोड भारि हों आज रौक फूक कुटड़ fragr हो हो दीरी दीरे वह चुप रही नौ जाए वापस मिट्टी मिल जाए कभी ने कि फिर समिट्टी से घड़ा बने तो कारणकारी का अनन्यत्य में समणज्या ओजाएगी यही जिए वहां कारण और करण वास्तहिक भेद मान लेंगे तो आऍञे से इस इसलिए को आध्याना एक स्वाध्य प्राप्त करγें अध्याना घ्यानाधिते को प्राप्त कर जाएगा इती इदम अभेदा विधानम इसलिए यहाँ अभेदा विधान कतने हुआ है अवस्तिते रिदि काशक्रस नहां काशक्रस आचारी करते हैं अभेदा विधान तो है लेकिन अवस्ता भेज से भी अभेदा नहीं है किन्त यहाँ पर अवस्तिती है जो वह आविद्यक है प्राक मुक्त वस्ता और मुक्त उत्तर वस्ता करके अवस्ता भेद को ले करके नहीं है यहाँ भेदा भेद किंदो सदाई या भेद यह काश्कृस्ता में कभी भेद हुआ ही नहीं पुई श्रौत मत है गहाँ, बेड तो हुआ है नहीं कभी, वो तो ब्रांधि से दिखाए दे रहाय के वाजा, वास्तों में बेड उत्पन्द ही नहीं हुआ. अर सीवा परमात्मनों, नुशी परमात्मा जीवाओं को प्रावत वना है, वही परमात्मा का, अनी नापि विज्ञानात भावेन अवस्थानात उपपन्नमिदं अभेदा विदानमिदे काश्क्रसाचारियों बन्यते वही परमात्मा अनेने जीवेन जीवरूपे न नामरूपे व्याकरवानी कहता हुआ वह परमात्मा ही शुपाधी में प्रवेश करके जीवरूपाव से स्थित है। वास्तो इसलिए परमात्म से जीवरूपे लग है यायनी वेदा भेदावीद भी नहीं कुछ भी नहीं तरह भी सम वह हैं आपने कांद से भिन या भिन है तबाद है आवस्ताओ बेद है यह नहीं दोनुँई बाद गलत है कि आवस्ता से भी वख़यही नही है क्यों बेद ही नहीं है वह ही है जब वह ही है तो अवस्तांतर को प्रावत प्रणाम अधिमें क्या होता है अवस्तांतर प्रावत तो अलग माननी पड़े बेदा बेद मानने ते हैं साँख्यादियों गई तो है ना कि प्रकुर कीसी जब पॉजा हुआ मात मात स्यहंकार या लग-अलगी रहेंगे वो बहुत है करना में रहा है प्रिवे कारी अपना सुतिंदर सत्ता वाला हो जाता है कि कारी में रहते हुए विश्यम सत्ता क्परणाम में दोनों में भैद कर दिया नहीं से लिए ही कि परिणाम वाद में भी खत्रा है कि परिणाम किस प्रकार का मानेंगे उसमें खत्रा होता है विशम परिणाम जो परिणाम मानेंगे उसे दिक्कत होगा वह सांक्यों कमात है हुआ है नहीं है हमारे समसत्ताग प्रणाफ में कोई इकत्री है मया की सत्ता केसी पारमार्थिक दोहीं नहीं अटे उससे ने पारमार्थिक होगा आता बेज सरवदाय आप पारमार्तिक से थो गया अरदिश्टावदात्वाही पारमार्तिक रह जाता है इसलिए वही जीवरूपेन दिखाई देता है इती काशक्रसाचार्यमनेते पुरपक्षि कहता है महराज यहां तो याग्यवलक ने तो कह दिया नाम नहीं रह जाता है नश्ट हो जाता है उच्छेद धर्म कथन किया और आप कह रहे हैं कि वह ब्रह्म ही है तो ब्रह्मी उच्छत हो जाए है अबेदा अबेदा नहीं यहां तो उच्छेद का अबिदान है आत्मा भी नश्ट हो जागा इसे बोला है यांग्योलक ने कहां बोला है इन भूतों से उठेगा और भूतों का नाश होते होते साथ सा तो भी अनु पस्चा तो भी पिच्छे पिच्छे नश्ट हो जाएगा अथे विसका नाम नुम कुछ नहीं रह जाता है कह दिया इसले आत्मा भी खतम हो गया तो अबेदा यहां तो उच्छेद है इसने अभिदा अभिधान का प्रसंग कर रहा है समुथान जो किसका है ब्रह्म का है क्या शुद्ध का फिर यह ब्रह्मी समुथान करने लग जाए परिच्छन मदार्द मनने बड़ेगी समुथान कौन करें आप यहां से उठेंगे है ना कौन उठा जो परिच्छन है आप अपने आपको परिच्छन मान रहें न सशरीर वाला वही तो उठेगा जो उठेगा वो किसने किसी देश से अलग होएगा जो किससे देश से अलग होने वाला हो सरव्यापी नहीं हो सकता सरव्यापी नहीं हो सकता है आए चल्म भूति अपयर्ष मुauraisत्टाय यह शब्दों से सबस्ट है या उत्थान और नाश किसे थला उपादिकां निर्पादिका निरपादिका न उत्ह ना सकता है न उत्हा पि munka सब्सक्राण मुश knife उत्हां के साथा चांट का पिछीजी नाश होने वाला वस्तु और उपादिकी वस्त उत्व होगा उपादिय initiatives तो विशेश विज्ञान वाला था भाम जीवोस्मी, देवदत्त संजकोस्मी, ब्रामनोस्मी, इत्यादी उपाधियों के लेकर एक विशेश विज्ञान जो था उस विज्ञान के बारे में काते हैं अन मिरिश्यता। आते वह विशेष्ट नाम जो थे आस तक वह सब खतम हो जाते हैं विशेश विज्ञान विनाश अभिप्रायम में तक विनाश अभिदानम न आत विज्ञान था उपाधी के वजह से आपके भीतर वो जो विशेश विज्यान का विनाश के अभिप्राय से यहां पर का गया है अनु विनश्यती नप्रित्य संग्यास्ति न आत उच्छेद अभिप्रायम आतना के उच्छेद की अभिप्राय से कुछ नहीं का गया है जैसे आप पूर पक्षी उच्छेद की आशंका कर रहे हो इस वाक्यार्थ में उच्छेद ही है अभेद नहीं है ऐसी जो आप जैसे आशंका कर रहे हैं इसी प्रकार वा मैत्री खुद भी शंका की थी उसके में मन में यही था आत्मा नाश नाश हो गया उसके भी मन में आत्मा के नाश की शंका थी इसलिए उसने का महराज आपने कैसे कह दिया हे भगवन भगवान आमुमहन. आपने तो मामाने माम अत्रिव अस्मिन विशिय आगतियः मोह में डाल दिये हैं. कौन इन वांकि तिरे को मोह में डाल रहा है यह पःत्रित की संग्यास थी. यह आपने कोह दिया. ये तो लगता है कि आता बिनस्ट हो रहा है विनाशी है वो इति परियनुज्य मैत्रे की शंका को शुर्टी ने बताया और स्वेमे शुर्टी आर्थांदर से दर्शेत रत्वाद स्वेमे शुर्टी ने इस वाक्य विनाश अर्थवाला नहीं है किन्तो आभेद अर्थवाल अर्थां तर्मने अभेद अर्थ वाला है यह दर्शादिया कैसे नवार्य हम मोहंब रवीमी अरे मैं तो तुमको ग्रांती में डाल नहीं रहा हूं आत्ना के नाश्य कतन नहीं कर रहा हूं मात्रा संसर्गस्त अस्यभवत यह मात्रा के संसरक्र के कारण से मियत नुए निहीं ते मात्रा भूत अदे सर्वानी इंद्रियानी चविलंए वो जो मात्रा हैं उसके संसरक्स जो विशेश वग्यान था वो विशेश वग्यान का नाश की बात में कहा है मैंने आत्ना के बारे में नाश को कथन नहीं कर रहा हूं आत्ना के बारे में यह कहना चाहता हूं कि वो आविनाशी है अनुच्छती धरम, अनुच्छेद धरम वाला है अरतात अभेद है अते उच्छी दुनीद भेद में उच्छेद जरूर है कि भेद जो भी होगा तो उपाधिकी होगा सावय होगा, सकल होगा निश्कल नहीं हो सकता सक्री होगा, निश्क्री नहीं हो सकता सगुण होगा, वो निर्गुण नहीं हो सकता सावय होगा, वो निरव नहीं हो सकता जहां भेदे तो इस सारी चीज़ आती है और इन सारी चीज़ें क्या है ये सब नाश का निमित है सगुण होना, सावय होना सकर कलाओं से उपतो सकल हो जाना सक्री होना सकाम होना यह सारी चीज़ कहा है विनाश का कारणे और वो ही नहीं रह गया अतिवे आत्मा अविनाश यह हम कहना चाह रहे है अर्ताता अभेद का यहां कतन हो रहे है अद्वाइद का कतन हो रहे है क्वास्ता में इन वाक्यों का थात्पर यहां गुट अवय अन्य नहीं मुट किसी चीज के नाश के संभावना हो उसके साध्रों की चिंतन होता है और यहां प्रसंग ही नहीं हो इसे इसका विचार ही नहीं होता है मात्रा विस्तो से भूतेंद्र लक्षना भी अविद्या गरदाभी असंसर्ग विद्या भवती और जो विद्या के पूर काल तक आपके दर मात्राओं के साथ अस्य इस आत्मा का भूतेंद्र लक्षना भी मात्राभी भूत और इंद्री रूपा जो मात्राओं के द्वरा अ विंद्या करना, विद्याख्रत भी मात्राभी असंसरग को अश्य आत्मनह असंसरग विद्याख़वती, की विद्या विद्या के द्वारा हो गाहे। sants hear नवशेष विज्ञानस्य भावात, न प्रित्य संग्यास््तितुक्तम् मिदी, संसर्ग का भाव होने के नाते वो संसर्ग कृत जो विशेश विज्ञान अस्य अभावा वो नहीं रहो गया उस्ट्रिकोंड से कहा दिया गया था नप्रिति संग्या अस्त्रि इती यह दपी उक्तंपूर पक्षणी लेकिन का था करत्री वाच्छी क्यों पुरे हो गया फिर विज्ञात अरं विज्ञात्र शब्द कर दिदिया करें करत्र वाच्छी परच्छी परत्यांत लगहिं शां स्वलिकार महा ब्रह्म का विछार नहीं है एक पूरवक्ष के अथा है ज्ञानात्म नेव इदम कफ़नमिति द्रश्टव्यम तदपी काशकृस्णियन इव दर्शन परिहरनियम काशकृस्ण का दर्शन से उसका वी परिहार हो जाए अज्ञान अवस्ता में जो विज्ञानात्मा था उसको कर्तरी वात्य के प्रवी हो गया और उसकी ज्ञान अवस्तामी वो जो कर्तरी विज्ञान शगल भाव से रहित्रा है अपिच्या यत्रे द्वैतं इव भावति तजी तरह इत्रां पश्यती येति आरभ्या अविध्या वेशे थ सेव दर्शना दिलक्षन विशेष्व ज् आरम किया यतर इद्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित् का ततके नगप पश्यां से चाहां प्रियार सब कुछ आत्ना ही हो जाता है किसे कि से देखेंगा कर से दिद्धिया विश्या कुछ ta अभाँ स्पाव को विशेश हुग्या ने जिसी क्या भाव को विद्धिया के प्रसंग में कथर किया हुआ शो दिद्ध chut अभावे आतन विजानियात अशेंकय विशे अभावे पी आतन विजानियात अथेज यह विशेष विढद्ञा करता है इससे ऐसा ज्यात होता है कि भाई फिर तो आतन को विशेषिभ से जाना जार्थ करने पड़ें विशे के अभाव में भी यह मन में आ सकता है आत्ता को विशे शुब से जानना चाहिए इत्याशंग जब ऐसी आशंग होए तब यह वाक्षि प्रज़ा विज्यात और मरिके निविजानियाद सकल विशे ही नहीं रह गए विशे का अभाव हो गया तो विशे को जानने वाला था वही विशे के अभाव को भी जान रहा है उस विशे और विशे आभाव को सब को जानने वाले को तुम किस सब जाना हो गया किस साधन से जाना विशे को जाननी नहीं रह गया कि जो भी साध सद्धार विशे कोटी में अभाव आपने का दिया है कि जो भी साधन वी जो जो कुछ भी है विशे कोटी में इसलिए कई शान साथ इंशन दो ही है ग्रास्तोय थो ही एक साध्योड सॉफने शना सभी विशे है तो विजय कोटी में सारे आगिया जब उसके अभाव को दिया तो ना साध्य ना साध्य ना साध्य ना कुछ को दिया और कैसे जानों कि उस अपेक्षाद रिष्टि कॉंड से हैं करत्र वाच्छी प्रयुकर दिया है विज्ञातर अमरेक्यन विज्ञानियती दी तो चर परगति को लिककर करते हैं पहले था नहीं करता हैं अम मुक्ति के बार करते हैं तो अभीद्या काल प्रत्मान इन्याय है लोग में सामप्रतिक अभावेपी भूत प्रगत्या श्रीयत है भूत प्रगतिको कोई कतना इसे करना पड़ जाये मजबूरी में वर्तमाने बलेई ना हो पुच्चीज वर्तमाने बलेई करतित भुकतर तो नहीं है सामप्रतिक अभावेपी मने वर्तमान में नहीं रहने पर भी भूत प्रगत्य माश्रीत है भूत प्रगत्य को आश्रत करके कतन किया जाता है समझाने के लिए यही प्रक्रिया होती है विज्यान धातु रेव केवल सन जिद्यपी केवल विज्यान घनई करस है वो फिर भी भूत पूरगत्या ऐसा होते हुए भी सन शित्री प्रत्यां दिसलिए जिद्यपी वो आत्मा केवल है विज्यान घनई करस है ऐसा होते हुए भी भूत पूरगत्या कर्थ्र वचनी ने तरचा भूत पूरगत्य को आश्रत करते हुए करत्री वचै तृच्चर परत्यां को लेकरके मुक्तवस्ता में भी कतन कर दिया गया निर्दिष्टाईती गम्यते ऐसा मैसर मालूम होता है दर्शितन्त पुरस्ता काश कृस्णियों से पक्षश सश्वर्दि मत था और उन्हें पूर में ही बता दिया है जब काश कृस्णियों मत है वही वास्टक मत है वह हमने पेले दर्शा दिया के वास्तों में न जीव था न करत्रत तु था कुछ भी नहीं है, वह परमातमा नहीं अपने अविद्या के माया के मध्यम से सारा जगत को खडाक लिए, स्वाधिन माया इतने ही अंतर है पर आधिनता नहीं है, स्वाधिन माया को ले करके सबकुछ कि इस अगला में शंगाएगा फिर वो माया को इस उतंद्रकार नहीं कि बार वर आप लोग जो पुछते ना अभिन्य मित्त उपायनकार उसका प्रसंग भी उठाएगा कि बार बारे बात आएगी तो माया से बनाया माया मित्या होने सब मित्या ही है फिर उपायनकार मित्या हो या माया है उपायनकार उपायनकार मित्या हो जाएगा के लिए भी उस पुर्षभ अब ब्रह्म से भी नज शुद्न्र सद्द हैं नहीं अद्ल ऩerson ब्रेह्म में अभिन्य मित्तों पानकान में बार कर लेंगे, कि माया भी उसमें अभिन्य रूपिने परदीत है, सुतंद्र है नहीं वो, सुतंद्र होता फिर द्वाइत मत खाऊ जाएगा, फिसले अगलादिकन में आगा पूरपक्ष कहेगा, सुतंद्र कायनवाल खड़ा कर अविध्यकाल का अंतर करता समझा रहें, दर्शितंद्र प्रस्ताकाश कृष्णियश्य पक्षस्षवर्दिवत्पं आतस्य विज्ञानत परमात्परोर अविध्याप्रत्यपस्थापितन नम रूप चित धिहादय उपाजिनिमित्तों भेदो न पारमार्तिकाइती एश शर्वेर वेदान्त वादिभीर अप्यपगंत व्यहां इसरी विज्ञानात्मा और परमात्मा इन दोनों का बीच में केवल अविद्या के द्वारा उपस्थपित कर दिया गया था नाम रूप रचित द्यहादी नाम रूप आदी से रचितर द्यहादी उपादी निमित्त करी भेथा इन दोनों में भेदो न पारमार्थिक बेदा पारमार्थिक इंदोर में कोई भेद नहीं है यह अर्थ को शकल वेदान्त वादियों के द्वारा अवश्य ही स्विकार करना चाहिए जितने भी वेदान्त वेदा वादिया जितने भी लोग हैं इन लों को सब को कह दिया आप सब यही मानिये जम नहीं मानेंगे जी तो क्या करें गदे भाई देव को हम दिखा सकते हैं क्यों मानना चाहिए वो हम बता देंगे माननना मानना तुमारी मरजी है क्या करें किसकी जवरिस तो हो नहीं सकता कोई कहे कि ये गोड़ा काला है क्या करें उसकों काला बना की दिखा नहीं सकते हैं हम उसे दिखाई ही सकते हैं कि ये सफेड है और सफेड को भी काला कहेगा तो क्या कर लो इसे कल्वी उपता रहता है ना पोशाला में ले जाओ फिर मेरे आंकों में तो यही दिख रहा है सब गायों से काली दूदी निकल रही है तब क्या करोगे कोई रास्ता नहीं है कि इसने का तरक के ताम मां प्कुटर करता हो और सारी धुनिया को कहा देगा तुम्हें सक धुनिया कहां ख़ड़ाब है मेरे यह आंञ सही है हम देख रहे हैं जो वही शही है काली कैसे काली दूद लाल कैसे लाजूदी निकलती है सारी दुनिया एक तरफ हो, अकेला एक तरफ खड़ा रहे है, उक कुतरक कोंगी दुर्दसा होती है, इसने अबर कहते है कि कुतरक मत करो, लेर हम आपको प्रमान दिखाएंगे, जिसके आदर पर अद्वेत की सिद्य होती है, सदेवस्वमिदम ग्रासित एकम्यवत्वितियम देखो, चांदोग्य में, आत्य इदम सर्वं चांदोग्य, ब्रह्मय इदम सर्वं मुंडगोपनिशत, इदम सर्वं यदेम्मात्दा बृदान्य, नान्यतो तोस्ति द्रष्ठा, नान्यतो तोस्ति द्रष्ठी बृदान्य इत्यों रुपाब्या-शुर्धिव्या, सुर्धिव्यास्ट, सुमृतियां विए वासुद्यासर्मिति समहात्ता सुदुर्लबह, चेत्र ग्यंचापे मामित्धी सर्वक्षेत्रेश भारत, समंसरवेश भूतेशु सिष्टंतं परमेश्वरम अभिभक्तं भिभक्तेशु इत्ते सरी वियास्मृतियों को लेना इत्यों रूपा भ्यास्मृतिभ्या पुर्ण में भ्यास्मृतिभ्या पुर्ण में भ्यास्मृतिभ्या पुर्ण में भ्यास्मृतिभ्या पुर्ण में वह भिन्नु ऐसे मानने वह बिल्कुल जौन दाने ओव पस्वें जैसे पशू की ним सुछता है मैं पशू ह separately मेरे मालिक टुट्से मैं अलग हूं और मैं मालिक भगवान एक इसे अने वाला कुको पशुवत है अर्द भेद को मानने वाला पशु है तदा पशुना महां पर भी आया पश्वाद विस्ट विशे शात्विकाई सुरू में इत्यवें रूपा पियाँ प्रकार के शुरूतियां भेदर्षण पबद का पुबाद करने वाल या निकों है सवायशं महान अजात्मा अजरो अम्रो अम्रतो अभयो भर्मा इती चाह आपने सर्व विक्रिया प्रतिशेधा अध्वैद इसले भी मानना पड़े किसी भी प्रकार की विक्रिया का गुंजाई सी नहीं यह वहाँ पर तो द्वैद कैसे हो जाएगा किसी चीज़ को द्वैद विलाना भी चाहोगे वोसे कुछ विक्रिया की संभावन होनी चाही न अजर मिट्टी है अवाँ घड़ा बनाना चाहोगे तो विक्रिया का गुंजाई सोनी चाही मिट्टी में तब तो होगा आप जैसे मान लिजिये एक रुपया को तोड़ना है तोड़ दो गुंजाई से पचास पचास इसका दो हो जाएगा उसको भी तोड़ दो, गुंजाईसे, चाराना चाराना दूर हो जाएगा उसको भी तोड़ दो, आज की जमान उसे गुंजाईसे नहीं, क्यों 25 पर से निचे को वैल्व नहीं आप तो 50 को भी खतम कर दिये, कहीं कहीं थोड़ा वो चल जाता है उसको तोड़ पाओ के क्या, क्यों नहीं तोड़ सकते वैई, क्योंकि उसमें जो विक्रिया की संभावना थी, गुंजाईस थी, उसको खतम कर दिया पहले तो थी ना, 25 पैसा को भी तोड़ दे थी त्यार, दो दस को भी तोड़ दो, दो पांच को भी तोड़ दो, एक एक पैसे का, पांच हो जाता था मने जहां आप चाहेंगे, वहां पर आप गुंजाईस को खतम कर सकते हैं न, इसका मतलब, आपने लोकी की वभार में भी सीमा कर दिया, यहां से यहां तक सीमा, एन्यूनता में यह अधिकता में उस सीमा को तोड़ने पावे क्यों, तोड़ने की जो साधने, विक्रिया के जो कारण सामगरी, उसका आपने उच्छेद कर दिया, इस सवर आगे नहीं, बोल दिया, परमानु से आगे नहीं, परमानु के कानू, डानू, पानू, लानू बना दो, दुनिया भर की नाम गिन जाओ, जैसे अंग्रेजों कहा यही तो दुर्दसा हो रखा है, वो समझत हैं हमारे परमान की परिभाशा को, उन्हों कर एक है, पर एक है, पर फिर उसको तोड़ा, पर इलेक्ट्रान प्रोटान, दो है, फिर प्रोटान को तोड़ा, उसलिए न्यूट्रान भी होता है, प इतनी भी अकल नहीं है, और हम का अत्य जो अविभागी है, जिसको और अविभाग संभव नहीं वो परमान है, और अवरों कर दे परमान है, और उसको विभाग भी होता है, अधनिया उनकी बुद्धी की, नहीं, तो और का रहे हैं, हम दून से आगे बढ़ गई, शास्त् तुम गधे का परमान रख लो, उसको काट दो, कव मैं परमान को काट दिया स्थूल रुपेना, तो माना देखा इस बात को, किसी का नाम परमान रख दो, और को देखो, परमान काम गरदन काट दिये, वह सी विभाग ज्यान कों कहाल है, जो हमारे यां त्रस्रेण वे अत् त्रस्रेण वे अनिक को बाता है, जो से अंदर 3 वे रख दूद्रेण को मतलाब किया है, छाई अग्या वे उसके अंदर, उसे मिलकर परमान रख दान है, तुम तो नहीं पाई हो, हमारी भाशा में जो जो दूद्रेण को होता है प्रमान को तोड़ नहीं सकते, पर्मान को दूर की बात है वो जो तोट रहे है वो त्रस्रेणु को तोट रहे है उसका विभाग कर रहा है अब उसको समझते नहीं वो विभाग कितनी भी हो सकती है प्रस्रेणु में 50 विभाग कर लो कोई दिखे थे कि हमने जो 6 गुनक 3 गULOK मिला जे 75 परमान कर रहा हूँ उसे जो त्रस्रण में बना है वो संक्या कृष्प परिमाण लाया महद परिमाण आवयव कृष्प नहीं है इसलिए अँद्र लूप पचास कृसक Character is महद परिमाण आचुनंवनं कहा है वर्यक्त कितनी है यह हमसे मत पोचांगा, क्योंकि यह माया में कहा नहीं सकते हैं, जो सावेव पदार के अवेव कितने होते हैं, खोजते ही जाओ, उसका अवेव का अंत ही नहीं, माया और अवेव दिखाती ही रहेगी, यही तिखाना बंद कर दें, माया तो हार हो गया, माया का हार हो जाएग और माया यही विलक्षानता है उसी विलक्षानता का नाम माया है जो गटते गटना पुटिल सी माया इसी लिए उस निरवे ववस्ता के पहुंच आओगे जब और माया ही नहीं रहता इसलाम लोग ने वेदान पे क्या कहा जो निरवे ववस्ता है वहाँ पर माया नहीं द्यान देंगे तो अपने आप समझ में आता है क्या बोल रहे हैं इसे युसा वायेशम मानजात्मा अजरो अमरो अमरुदो वयो ब्रह्माईती आत्मने सर्व विक्रिया प्रतिशेदार सारी विक्रियां के प्रतिशेद कर दे जा अन्यदा जा मुमुक्षोना निरपवाद विज्ञान अन्पवद और दूसरी वाये दिवात नहीं मान दे मुमुक्षोन गो अपवाद रही तो विज्ञान ही उत्पन नहीं कि जो कुछ में सविकार विज्ञान है उसका अपवाद हो ते रहे हैं जितने में सविकार विज्ञान है उसका अपवाद जरूर होगा ज होते हैं कि नहीं होते हैं आपने किसी को अच्छाद में समझा है परमित्र बना लिया है और उट रहे बैटे खाये पिए घोटे माल मजाला चक्रा है बढ़िया काम चल रहा है मैंना दो मैंने के बाद किसी छोटी सी बाद खिट भी ठोगे तो कहेंगे जल बदमास है अरे जो तुमारे ले भगवान था सबसे प्रिय था इतना बढ़िया मित्र था वो बदमास हो गया मैंने क्या है सविकार का विज्ञान जो आपके अंदर पहले था उसका आपने स्वेम अपवाद कर लिया संसार में किसी भी वस्तु का आप देख लिजी इसी प्रकार से सवि कि जने निश्चित रुपन पवाद में यहीं हम देखार है विज्ञानों में बैकेने कर किया रहे है कि रोज नहीं तीरी रोज नहीं तीरी आरे क्यों आरे है तुम्हेरे को सुर्ट को करो टामिक ऑनके पचीसों अधामिक थेणी और हर थेख उनकी तो नूटन ने भी कई के अधिर की लिए बना ड़ाल जीतेजी कि तो वो क्यों बदल रहे हैं कि बदलना पड़ता है उन्हें कि विक्रिया को पकड़ के और आब एकरितर पोफ़ेंश ही ही और चित्रिया आप देखिएंगे और चमतकार देख सकते हैं माया के कोई अंत नहीं और पर हमाई ऐसी चमत कारगर दिखाएगे आपको भूल भूले में खसाती रहेगे ते वैग्यान रोचका चॉंद पड़े हुए हैं और चॉंद करने में लगे हुआ हैं कम्पुटर वाई यह वाई बनाय जाओ बनाय जाओ लगे हुए हैं नहीं नहीं टेक्नलाजी आ रहे हैं लेगन उसका हम तो कभी पानी से लेगे हैं बलकि यह मैसुस होने लग ज्यान को हम जितनी तक निया लात तो उतनी हमें दुख चलना पड़ रहा हैं उतनी ज्याला दुख है आज अमेरिका जितना परेशान है स्विस्ट के अंदर और कोई देश परेशान है सब देश की है एक वहीर अंदर शीश चौबीस गंडा बू बूम चलते रहता है. डरी-डर, कोई हमारा व्यापार गुशन ले, कोई हमारे यद्न पॉशन ले, और यद्न पॉचन ले, कोई शेक्तिशाली नहों जाए, ऒज़लेशान हो जाए. जाह है सिर पस्थिस आना है, उतना इस खत्र में पढ़ रहा है, उतना इस डरपोक होते जा रहा है, तर्वी आड़ पोक है, मान डरपोक है, और बिना इस और इस ये सहारे को चलता नहीं, इतनी दम नहीं, अकेल अमेरिका का बोलो लडो, तो लड़नी सुदा, वो इंग्लेंड को लेगा है, ये घरड़ी प्राप्त करें। यत्र तवित्तन इवभवती तद्र भयम लगे। इसके विक्रियां यही मान लोगे तो आत्मी विक्रियां मान लोगे तो मुमुक्षोंगों जो भी है उसके मुक्ति हो निसके विज्ञान का बारंबार अपवाध होते रहेगा। कोई एक स्थिर निश्चियात विज्ञान ही नहीं होते है। आतेव हमें अविक्रियात मानना पड़ेगा ताकि निश्चियात वज्ञान हो जाए। और मुंदकों प्रिशत प्रमानमी सुनिश्चितार्थत अनुपूश्टेश्चा है। मुंदक आज में का आगया विदांती क्यारत विज्ञानं का सुनिश्च्चार्थत का शुनिश्चि निश्चितार्थ अनुष्च्यमी प्रिशत है। और यही इस्ट है सभी को मानना ही होगा यहाँ बात कि निरभवाद विज्ञान, सर्वाकांचां निवर्तक, सर्व संशयों का निवर्तक, सर्व कर्मों का नाशक, सगल गृनतियों का भेदक, और आत्र विज्ञान के कोई दूसरा नहीं है विदांत विज्ञा सुनिष्चितारत हा इतीच शुर्दै है तथर कोमोहक्काशोगा एक अत्मनपश्या कहा इतीच सितरप्रग्य सिकाभास इते सारमगर्गे सितरप्रग्य लक्षनस्मृतेष्च गीतायान दो चोवन तक था यह जो आगर है कुछ लोगों के अंदर जीव से परमात भिन्न है वह बिलकुल लिरर्थक आगर है वह बलकि उनको अनर्थ में डालने वला आगर है इनको बोलना चाहिए था वाजिकार को निरर्थक नहीं अनर्थक आगर है बोलना चाहिए वह अनर्थ में डालने वला आगर है यह करें कि छेत्रग्य परमात्म एकत्विशे सम्यक दर्शने सती चेत्रग्य और परमात्मा की एकत्विशक संव्यक दर्शन इस प्रकार से शुरुती सुपर्ती न्यायों से जब सिध्ध हो गया है फिर भी सिध्य सती चेत्रग्य और परमात्मा आई थी नाममात्र भेदा है ये छेदरग्य हैं ये परमात्मा है ये जीव है ये इश्वर है ये सम्लाममात्र का भेसा है वस्त कृत कोई भेज नहीं थेवा लोग जो यह दुराग्रे निर्बंद निर्बंद वाग्र कैसा है निर्बूलक है अनर्थ कि एक ऑलग्र नामात्र वेजन बहुदा विदियत है को ऑहम भुश्याम प्रजाय आतमा लेकिन उसी को नाम मात्र कृत भेद से आप विभार करता हुआ बहुदा कथन कर देते हैं एकम सप्युप्रा बहुदा वदंती इरगवेद का बहुत बड़ा उद गोश है लेकिन नहीं सद्ध्यम्हिं नहीं सत्यम्हिण अन्द्म भ्रभ्मयों बहुत नहीं कांच देव एकम गोहम अधी करत दो जिए भी ध्यान रखना कोई कहें वो तो गोहम एक वचने न शकले सर्वास जुआ तो नहीं का एक वचन नहीं कि बोला इसको तो अनेक है कि अलग अलग होता है वास्त भिद मनना पड़ेगा सब्सक्राइब एक होता तो सरवास क्वास ऊचार भूल दी एक वचन क्वार्चन क्वारा योवेद नहीं तरुम क्वास बोलना चाहिए यह अच्प कोई शंगर गरें कांचित एकाम एवा गुहाम अधिकृत के दुखतमिती नचा ऐसा नहीं समझो कोई एकाद गुफा में ही वह ब्रहुता है ऐसा मत समझो यह प्रत्ते गुफा में अलग-अलग रहता है इसे एक बचन प्रोगिया कि दोनों यर्थ नहीं देना नहीं है नहीं है तो दुखतमिती नहीं लग नहीं समञ भिंकोई दूसराक्षेतर के जीवात नाम कवस्तो गुफा में नहीं थे भी नहीं है तो सुष्टा तो दुन प्रावशिती दी, सर्ष्टुरेव प्रवेश श्रवनात, जो उपादी का सर्ष्टा है, वो इसे प्रवेश वैर्थ कर रहा हुआ है, ये तो निर्बंदम कुर्वन्ती, जो फिर भी दुराग्रा करते हुए, भेदावेद्या, भेदवादादी, द बंद हो गया उनके लिए, और उनके अमत के अंसार जो द्वाइता द्वाइता दिमानोगे, तो कृतक अनित्यमोक्ष कलगना करना पड़ जाएगा, नियायन चनसंग अच्छंद है, और युक्ति से भी उनका बात सिद्ध होता नहीं वास्ता में, अब इसके बात प्रकरत अब जण बुद्ति है, नियुकलग zalद से घर, जळें को dai मील प्रकरत दॉसों है, जड़ है, पाढ़ अक बहुतीframes प्रमात्मती में से अब आमांना पड़ेगा, और बहुती क hybrid मानना पड़ेगा, और यो भ्रम से भिन सुद्ध है, और उसको सुतंत्रवी मानना पड़े तो द्वहित सिद्ध हो गया। ब्रह्म्यक हो गया। उससे विंचेद काणवदे का अलग। दूसरा आइटम बन गया। दू आइटम बन गया। द्वहित कहां रहो गया। और एक दूसरे का सापेक्ष वले हो लगी निर्वेक्ष का रादा है क्यों प्रकृति के विना पुरुष पाइदा नहीं कर सकता है जगत को और पुरुष के विना प्रकृति अखेली में पाइदा नहीं कर पाएगी इसे वोलोगी मन निसांग के दिए यह तो काते हैं दोनो को वास्तों में पर इस पर निमित्य निमित्य भावसेबार कर रहे हों फिर भी निर्वेक्ष। स्रिष्टी द्रिष्टिया में सब्छे सत्त्य द्रिष्ट्या निर्वेक्ष। चैतन्य को अपनी सत्ता को पाने के लिए अपने स्थित्य के लिए प्रकृति के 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 प् तरसे दान्तियाब यहाँ पर रास्ता निकालेगा, शुर्ति स्मृति अधिक सुत्रों बनाएंगे, यहाँ पर हित्व देंगे, और कहेंगे नहीं नहीं अभिन्नी मित्तो पानकार्ण मानना पड़ेगा, इसलिए प्रकृत्य जिकरन अब आरब होता है.